नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बताऊंगी कि normal delivery के लिए कब आपके cervix का मुंह चेक किया जाता है फिंगर इंसर्ट करके, साथ ही साथ इसके कितनी ज़्यादा प्रक्रियाएं होती हैं और किस मंथ से ये स्टार्ट हो जाता है और कैसे पता लगता है डॉक्टर्स को कि आपकी अब normal delivery होने वाली है। सो फ्रेंड्स, वीडियो को अंत तक जरूर देखें और जो भी नए व्यूवर्स हो जरूर चैनल को Subscribe करके बेल आइकन ऑन कर ले ताकि ऐसे ही मोस्ट लेटेस्ट और इन्फॉर्मेशन से भरपूर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलते रहें। सो दोस्तों, आइए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जब किसी महिला का सैंतीसवां हफ्ता कंप्लीट हो जाता है उसके बाद बच्चा हेड डाउन पोजीशन में आने लगता है। अगर आपकी normal delivery होने वाली है तो कुछ संकेत आपकी बॉडी भी देने लगती है। लेकिन दोस्तों, कई बार क्या होता है कि जब आप रेगुलर चेकअप के लिए जाते हैं, रूटीन चेकअप के लिए डॉक्टर के पास, तो यहाँ पे जब आपका नौवां महीना स्टार्ट हो जाता है तब आपके cervix की जांच की जा सकती है ताकि ये पता लगाया जा सके कि आपकी normal delivery हो भी पाएगी या नहीं हो पाएगी। दो तरीके से आपके cervix की जांच को चेक किया जाता है। पहला तरीका होता है सोनोग्राफी। सोनोग्राफी में भी ये पता लग जाता है कि आपका cervix कितना ज़्यादा ओपन है या बंद है या फिर कितना ज़्यादा टाइम लगेगा आपको अभी डिलीवरी में। इसके बाद ही अगर कोई कॉम्प्लिकेशन है, बच्चे ने नावल वगैरह लपेट ली है या फिर आपको कोई भी कॉम्प्लिकेशन है एमनियोटिक फ्लूइड से रिलेटेड, सारी चीज़ें इसमें आपको बता दी जाती है कि normal delivery की संभावना है भी या नहीं है। सेकेंड होता है, जब आप नौवें महीने में विजिट करते हैं डॉक्टर के पास तो वजाइना में इंसर्ट करते हैं फिंगर और जांच करते हैं कि आपका जो वजाइना है और यहाँ पे जो बच्चेदानी का मुंह है वो कितना ज़्यादा खुल पाया है। यहाँ पे cervix का मुंह 10 सेंटीमीटर खुलना जरूरी होता है। Cervix का मुंह धीरे धीरे ओपन होता है, अचानक से ओपन नहीं होता है। सो इसी चीज की जांच आपको डॉक्टर करके बताते हैं। जब आप विजिट करते हैं डॉक्टर के पास तो यहाँ पे डॉक्टर आपको क्या करते हैं, लेटाते हैं बेसिकली एक बेड के ऊपर, आपने देखा होगा रेगुलर रूटीन चेकअप में। और यहाँ पे आपको क्या करना पड़ता है फ्रेंड्स कि जो नीचे का भाग है उसको ओपन करवाया जाता है, क्लॉथ्स वगैरह रिमूव करवाए जाते हैं। इसके बाद फिंगर इंसर्ट किया जाता है, एक उंगली सबसे पहले डाली जाती है। डॉक्टर जो होते हैं वो पूरा हाइजीन मेंटेन करते हैं, सारे सेफ्टीज को देखते हैं और ग्लव्स वगैरह हाथों में पहन के उसके बाद जब एक उंगली को अंदर करते हैं तो उनको पता लगता है कि कितना ज़्यादा आपका cervix ओपन हुआ है। अगर एक सेंटीमीटर हुआ है तो उसके बाद आप एक उंगली के बाद दो उंगली का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। दो उंगलियों को इंसर्ट करके देखते हैं कि अब कितना ज़्यादा आपका cervix का मुंह ओपन हुआ है। इस तरीके से डॉक्टर उंगलियां डाल करके चेक करते हैं रूटीन चेकअप के दौरान। लेकिन ये तो बात रही कि जब आप रूटीन चेकअप पे जाते हैं, जब आपको सिम्टम्स स्टार्ट हो जाते हैं या फिर बाई चांस आपको पेन नहीं आया, कोई भी symptoms normal delivery का नहीं है और आपकी जो ड्यू डेट दी गई थी वो भी आ चुका है, इस समय आप जब विजिट करते हैं डॉक्टर के पास और एडमिट होते हैं हॉस्पिटल में, तो यहाँ पे क्या होता है कि आपको जो सीनियर नर्स होती हैं वो आकर के आपके cervix का पोजीशन जिस तरीके से डॉक्टर ने फिंगर इंसर्ट करके चेक किया था वैसे करते हैं। साथ ही साथ आपके बेबी के हार्ट बीट को भी समय समय पे जांचा जाता है।
ऐसा कई बार किया जाता है। धीरे धीरे आपके cervix का मुंह ओपन होने लगता है और आपकी normal delivery भी आ जाती है पास ही। बहुत सारी महिलाएं घबराती हैं कि cervix पोजीशन जब चेक करते हैं डॉक्टर फिंगर इंसर्ट करके तो अपने बॉडी को काफ़ी ज़्यादा तनाव में डाल लेती हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए, बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेना चाहिए, इस समय बॉडी को रिलैक्स छोड़ना चाहिए। आप जितना ईजी रहोगे, काम डाउन रहेगा, उतना ही आपके लिए सही रहेगा, क्योंकि इसमें आपको पेन कम होगा। बहुत ज़्यादा टेंशन लेंगे, बहुत ज़्यादा आप बॉडी को जो है टेंशन में डाल लेंगे, बहुत ज़्यादा आप एकदम से बॉडी को टाइट कर लेंगे तो ये इंसर्ट करने में भी फिंगर को आ, दिक्कत होती है और साथ ही साथ आपको पीड़ा भी ज़्यादा होती है। तो इन बातों का ध्यान रखिएगा। इसके बाद ही जो लक्षण होते हैं normal delivery के, म्यूकस निकलने लग जाता है कई सारी महिलाओं को नौवें महीने में पिंक कलर का होता है। कई सारी महिलाओं की जो पानी की थैली होती है वो ब्रेक हो जाती है तो रुक रुक कर पानी आने लगता है, डिस्चार्ज बढ़ जाता है। तो ये सारे symptoms normal delivery के होते हैं। ऐसी कंडीशन में डॉक्टर से संपर्क करिए और घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपने जाना कि फिंगर से कैसे डॉक्टर चेक करते हैं कि कितना आपके बच्चेदानी का मुंह ओपन हुआ है और इसी तरीके से आपको बताया जाता है कि अब आपकी डिलीवरी में कितना ज़्यादा समय बचा हुआ है। So friends, I really hope ये वीडियो से आपको बहुत सारी नॉलेज मिली होगी। तो इस वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके Subscribe चैनल को करना ना भूलें और ऐसे ही आगे बने रहें और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए। आज के लिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं जल्दी एक नेक्स्ट वीडियो में नई टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए फ्रेंड्स, टेक केयर, नमस्कार।